Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूँ कृतिका पांडे और मैं आज आपको बताऊँगी कि Tally ERP 9 में Purchase, सेल, Payment और Receipt वाउचर की एंट्री कैसे करते हैं। ठीक है, तो इसके पहले मैंने आपको एक वीडियो में बताया था, शायद आपको याद हो कि मैंने उसमें आपको सारे वाउचर्स के बारे में पढ़ाया था कि कितने वाउचर होते हैं, किस वाउचर का यूज किस एंट्री में किया जाता है, जो कि सबसे ज्यादा जरूरी है। जब तक हमें यही नहीं पता चलेगा कि हर वाउचर का मतलब क्या होता है, किस एंट्री में हम कौन सा वाउचर यूज करें, तब तक हम Voucher Entry नहीं कर सकते हैं। तो मैंने आपको ये सारा उस वीडियो में बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप, आप हमारे Tally ERP 9 के प्लेलिस्ट में जाके वो वीडियो जरूर देख लें। ठीक है, तो आज हम आपको बताएँगे कि Purchase वाउचर की एंट्री कैसे करते हैं, Sales वाउचर की एंट्री कैसे करते हैं, Payment की कैसे करते हैं और रिसिप्ट की एंट्री कैसे करते हैं। और ये सब मैं आपको बताऊँगी इन असाइनमेंट के थ्रू, जिसमें मैंने देखिए यहाँ पे Purchase वाउचर के चार जो है यहाँ पे हमने एंट्रीज लिख रखी हैं, Sales वाउचर की हमने यहाँ पे चार एंट्रीज लिख रखी हैं और फिर इसमें हमने आपको Payment और रिसिप्ट की भी लिख रखी है। Payment और रिसिप्ट की दो दो है, क्यों है ये मैं आपको इसका रीजन बताऊँगी। ठीक है, तो पहले आप वीडियो पॉज करके आप ये पूरा असाइनमेंट में जितनी भी एंट्रीज है पहले आप उनको अपनी कॉपी पे नोट कर लीजिए, ताकि फिर आप आराम से देख सके कि किस वाउचर की एंट्री हम कैसे कर रहे हैं। ठीक है, तो हम सबसे पहले हम आपको Tally पे लेके चलते हैं। तो आप देख रहे हैं कि Tally में हमने यहाँ पे एक अपनी कंपनी क्रिएट करके रखी है जो कि है Tally वाउचर्स के नाम से। कंपनी का करंट पीरियड है 1 अप्रैल 23 से 31 मार्च 24, क्योंकि अभी हमारा फाइनेंशियल ईयर यही चल रहा है तो इसकी करंट जो पीरियड है वो यही है। ठीक है, करंट डेट जो है वो लगी हुई है 1 अप्रैल 2023, जो मैंने आपको पहले बताया है कि कभी भी Tally में किसी भी वाउचर की जो बाय डिफॉल्ट जो करंट डेट लगी होती है वो 1 अप्रैल लगी होती है, क्योंकि फाइनेंशियल ईयर हमेशा 1 अप्रैल से स्टार्ट होता है, 31 मार्च को खत्म होता है। अब हम आपको बताएँगे कि हम एंट्री कैसे करें। तो देखिए, मैंने आपको ये चीजें भी पहले बताई है कि जब हम Tally पढ़ते हैं तो सबसे पहले हम अकाउंटिंग वाउचर पढ़ते हैं, उसके बाद हम इन्वेंट्री वाउचर पढ़ते हैं, देन हम टैक्सेशन पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम अकाउंटिंग वाउचर अपना सब पूरा खत्म करेंगे। ठीक है, अकाउंटिंग वाउचर ही Tally का बेस होता है, ये आ जाएगा तो आगे की सारी चीजें बहुत आसान हो जाती हैं। अब अकाउंटिंग वाउचर पे हम एंट्री यहाँ पे एंटर करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे जो हमारा बाय डिफॉल्ट यहाँ पे जो अभी वाउचर ओपन है वो है Receipt वाउचर। इसका मतलब कोई लास्ट एंट्री इसमें हुई होगी। और इसके साथ ही साथ आपको इधर इधर लेजर भी शो होते रहेंगे, जो भी आपके सिस्टम में लेजर हैं। और इसके साथ में यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे सबके शॉर्टकट कीज आपकी लिख के आ रही। Tally में ये चीज बहुत अच्छी होती है कि सबके शॉर्टकट आपको यहाँ पे पास में ही दिखते रहते हैं। तो देखिए, हमें सबसे पहले जो एंट्री करनी है वो किसकी करनी है, Purchase वाउचर की, जिसका शॉर्टकट है F9। ठीक, सबसे पहली एंट्री क्या है, Purchase goods for rupees ten thousand. इसका मतलब ये है कि दस हजार रुपए का कुछ हमने सामान खरीदा है। Tally में जब कभी भी किसी सामान के बारे में बात होती है तो हमेशा उसे गुड्स से रिप्रेजेंट किया जाता है कि हमने कुछ गुड्स खरीदा, ठीक है। तो दस हजार रुपए का जब सामान खरीदा, ऐसी अगर कोई एंट्री आया तो उसको हमेशा Purchase वाउचर में पास किया जाता है। तो चलिए सबसे पहले हम यही एंट्री करते हैं कि दस हजार रुपए का हमने सामान खरीदा है।
अब देखिए हमें क्या करना है कि हमें सबसे पहले Receipt वाउचर हटा के यहाँ से Purchase वाउचर लेके आना है। तो Purchase वाउचर लाने का शॉर्टकट वैसे हमें F9 पता है, अगर आप भूल जाए तो आप इधर देखेंगे आपको यहाँ पे F9 वाउचर मिलेगा, ठीक है। अब कीबोर्ड से अपने F9 प्रेस करना है, तुरंत आप देखेंगे यहाँ से हमारा Purchase वाउचर ओपन हो जाएगा। पर अभी ये जो Purchase वाउचर ओपन है ना, ये इन्वेंट्री मोड में ओपन है। किसमें ओपन है? इन्वेंट्री मोड में। इसका मतलब ये है कि इसमें देखिए हमें name of item, quantity, rate ये सब कुछ देना पड़ेगा, पर अभी हम इन्वेंट्री नहीं पढ़ रहे हैं, अभी हम अकाउंटिंग पढ़ रहे हैं। तो इसको पहले हमें अकाउंटिंग मोड में चेंज करना पड़ेगा, मतलब एज वाउचर मोड में पहले इसे हमें चेंज करना पड़ेगा। और इसको एज वाउचर या फिर अकाउंटिंग मोड में चेंज करने का शॉर्टकट होता है कंट्रोल प्लस वी। क्या होता है? Control plus we. आप यहाँ पे देखेंगे आपको यहाँ पे एज वाउचर का शॉर्टकट मिल जाएगा, जिसमें आप देखिए वी के नीचे डबल अंडरलाइन है, इसका मतलब कंट्रोल के साथ आपको वी प्रेस करना है। ये चीजें भी मैंने आपको सब पूरा बता दिया है, बेसिक पूरा मैंने आपका पहले सब समझा दिया है कि Tally में शॉर्टकट पहचानने का यही तरीका होता है कि अगर किसी भी अल्फाबेट के नीचे डबल अंडरलाइन है इसका मतलब वो कंट्रोल के साथ प्रेस करनी है, अगर सिंगल अंडरलाइन है इसका मतलब वो ऑल्ट के साथ प्रेस करनी है। तो देखना जैसे ही हम कंट्रोल के साथ वी, तो आप देखेंगे हमारा क्या आ गया है कि एज वाउचर मोड आ गया। अब इसमें कोई भी आइटम रेट हमें कुछ नहीं देना, इसमें सिर्फ हमें दो चीजें देनी होती है, एक क्रेडिट साइड एक डेबिट साइड। अब एक क्रेडिट साइड डेबिट साइड क्या होता है, ये भी मैंने आपको पहले अकाउंटिंग की क्लास में पढ़ाया हुआ है कि क्रेडिट मतलब होता है जो चीज हमारे पास से जा रही है, व्हाट गोज आउट, और डेबिट मतलब व्हाट कम्स इन, जो हमारे पास आ रहा है। तो जो हमारे पास से जाता है उसको हमेशा क्रेडिट साइड रखते हैं, और नीचे एक डेबिट का ऑप्शन आता है, डेबिट में वो रखते हैं जो हमारे पास आ रहा है। तो देखिए एंट्री करने से पहले सबसे पहले यहाँ पे आप देख रहे हैं Purchase नंबर वन लिख के आ रहा है, इसका मतलब Purchase की सबसे पहली एंट्री है ये। और यहाँ पे लिख के आ रहा है सप्लायर इनवॉइस नंबर, मतलब आपको अगर आपने कोई सामान खरीदा है तो सप्लायर ने आपको इनवॉइस नंबर दिया होगा, कुछ बिल पे इनवॉइस नंबर होगा, अगर आपके पास वो नंबर है तो आप यहाँ पे उसको टाइप कर दीजिए। एंटर करेंगे तो आपको यहाँ से डेट का ऑप्शन मिलेगा, आप किस डेट पे सामान Purchase कर रहे हैं वो डेट आप यहाँ पे दे देंगे। मैंने आपको पहले ये भी बताया है कि Tally हमेशा दो मोड में होती है, एजुकेशन मोड में, लाइसेंस मोड में। अगर आप लाइसेंस मोड का यूज कर रहे हैं जो कि पेड होता है, अगर आप उसका यूज कर रहे हैं तो आप कोई भी डेट में एंट्री कर सकते हैं। पर अगर आप एजुकेशनल मोड यूज कर रहे हैं जो कि सिर्फ सीखने के पर्पज से होता है, तो इसमें सिर्फ किसी भी महीने के सिर्फ तीन ही डेट्स दी जा सकती हैं, first, second and thirty first. तो जैसे यहाँ पे एक अप्रैल बाय डिफॉल्ट आ रहा है, अगर आप इसे चेंज करना चाहते हो तो आपको सबसे पहले वाउचर का डेट चेंज करना पड़ेगा। अगर देखना इसे हम ऐसे चेंज करेंगे, एक मई करना चाहेंगे तो देखना ये यहाँ पे एक मई, ठीक है, और जो भी डेट आप देंगे वो याद रखिएगा वो करंट पीरियड के बीच की ही देनी होगी, एक अप्रैल से इकतीस मार्च 2024, ठीक है। अब ये कब चेंज होगी, जब हम ये वाला जो वाउचर की डेट आ रही है उसे पहले हम चेंज करेंगे, और वाउचर की डेट चेंज होगी F2 से, करंट डेट चेंज, चेंज होती है F2 से। F2 से हम यहाँ पे डेट चेंज कर देंगे, एक मई 2023 कर देंगे और एंटर करेंगे तो आप देखेंगे हमारी डेट एक्सेप्टेड है, ठीक है।
अब बात आती है क्रेडिट की। तो हमने दस हजार रुपए का सामान खरीदा, हमारे पास से क्या गया? दस हजार रुपए। इसका मतलब हमारे पास से क्या गया? कैश गया। और कैश रखेंगे क्योंकि इसमें बैंक का तो नाम दिया नहीं गया। अगर बैंक का नाम दिया जाता है कि बैंक से Payment किया तो बैंक रखा जाता है, अगर बैंक का नाम नहीं है तो उसको सिंपली कैश मान लिया जाता है। अब क्रेडिट में हमें रखना पड़ेगा कैश। कैश की लेजर हमारे पास बनी हुई होती है, ठीक है, ये हमें प्री डिफाइन मिलती है। Tally में हमें दो लेजर प्री डिफाइन मिलती है, कैश की और एक प्रॉफिट एंड लॉस की। तो कैश की प्री डिफाइन है तो उसको हम एंटर से यहाँ करके ऐसे करके ऐसे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद बात आती है कि कितने का हमने सामान खरीदा, दस हजार का, तो हम यहाँ से वो दस हजार रुपए अपना एंटर कर देंगे और आप देखेंगे वो दस हजार रुपए हमें क्रेडिट साइड दिख रहे हैं, इसका मतलब वो हमारे पास से जा रहे हैं। एंटर करेंगे तो आप देखेंगे आपको यहाँ पे डेबिट का ऑप्शन मिलेगा। अब हमने दस हजार रुपए से क्या खरीदा है, सामान खरीदा है। तो क्या खरीदा, सामान। तो हमने गुड्स Purchase किया है दस हजार रुपए का, तो हमारे पास क्या आया, गुड्स। तो हमारे पास डेबिट हुआ है गुड्स, तो हमें गुड्स का लेजर बनाना होगा। इसमें आपको दोनों तरफ एक एक लेजर देना होता है, वो अकाउंट देना होता है जो कि जिससे पैसा, जिससे चीजें जा रही हैं या जिसमें चीजें आ रही हैं, वो दोनों अकाउंट आपको इसमें सेलेक्ट करने होते हैं। और ये हमने आपको सब थ्योरेटिकल पहले बहुत अच्छे से समझा दिया था ताकि आपको प्रैक्टिकल क्लियर हो जाए। अब देखिए हमें यहाँ से डेबिट में रखना पड़ेगा गुड्स जो कि हमारे पास आया है, तो गुड्स का हमें यहाँ से लेजर बनाना पड़ेगा। और यहाँ से या तो हमने आपको वैसे लेजर बनाना सिखाया है लास्ट वाले, बिल्कुल इसके जो पहले वाला जो सेशन लिया था उसमें हमने आपको लेजर बनाना सिखाया था, लेजर बनाना, डिलीट करना, उसमें, अ, कोई भी, अम, ऑल्टर करना, चेंजेस करना। पर अगर आप उस तरीके से नहीं बनाना चाहते, अगर आप यहाँ से डायरेक्ट लेजर बनाना चाहते हैं तो आप इसके लिए कीबोर्ड से ऑल्ट के साथ सी प्रेस करिए, ऑल्ट सी एक साथ प्रेस करेंगे तो सामने लेजर क्रिएशन का विंडो आ जाएगा। यहाँ से आप अपनी वो लेजर बना लीजिए जो आपको चाहिए। तो जैसे हमने गुड्स Purchase किया है तो हमें यहाँ से किसकी लेजर बनानी होगी, गुड्स Purchase, ठीक है। गुड्स Purchase की हमने अपनी लेजर बना ली, मतलब जो खरीदा हुआ हमारा सामान है। एंटर करेंगे, लेजर में मैंने आपको बताया था कि दो चीजें इसमें देना जरूरी है, एक नेम और एक अंडर ग्रुप। और ये मैंने आपको सबसे पहले लास्ट क्लास में बहुत अच्छे से समझाया, तो प्लीज अगर आपको लेजर बनाना नहीं आता तो आप हमारा लास्ट वाला वीडियो जरूर देखें, जिससे आपको लेजर का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए कि लेजर में ये कौन-कौन से ऑप्शन है, कब कौन से ऑप्शन दिए जाते हैं, कौन से नहीं दिए जाते हैं, सारी चीजें। और इसमें कौन सी लेजर में कौन सा अंडर ग्रुप सेलेक्ट किया जाता है, ये भी मैंने आपको लास्ट क्लास में बता दिया है। तो क्योंकि ये गुड्स Purchase की लेजर है तो इसका अंडर ग्रुप हो जाएगा Purchase अकाउंट, और Purchase अकाउंट हम एंटर करके इसको यहाँ से सेव कर लेंगे कंट्रोल प्लस ए के साथ में, ठीक है। इसे हमने यहाँ से सेव कर लिया है। इन्वेंट्री वैल्यूज को हम अफेक्टेड नहीं कर रहे क्योंकि इन्वेंट्री से हमें कोई मतलब नहीं। अब देखिए गुड्स Purchase हमने जैसे लेजर बनाई तो हमारे दस हजार रुपए इसमें भी डेबिट साइड आ जाएँगे, क्योंकि ये दस हजार रुपए का सामान हमारे पास आया है इसलिए ये डेबिट साइड आ रहा है, और ये दस हजार रुपए हमारे पास गए हैं इसलिए ये क्रेडिट साइड आ रहा है। तो आपको ऐसे ही Purchase वाउचर की एंट्री करनी होती है, ठीक है। तो इसको हम, हम एंटर करेंगे, एंटर से सेव कर लेंगे। तो देखिए एक एंट्री हमारी सेव हो गई है। अब आ गया है Purchase नंबर टू। अब हमारा एक वाउचर हो गया है, दूसरे वाउचर यहाँ पे ओपन हो गया है।
चलिए हम दूसरी एंट्री देख लेते हैं। इसीलिए हम आपको चार एंट्री बता रहे हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। दूसरी एंट्री है purchase goods for rupees four thousand, चार हजार रुपए का हमने सामान खरीदा। तो देखिए सेम सिस्टम है बिल्कुल, सप्लायर का इनवॉइस नंबर अगर देना है तो दे दीजिए, एंटर करेंगे, डेट चेंज करनी है, एक मई आ रही है, अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो आप एफ टू प्रेस करिए और आप यहाँ से कर लीजिए दो मई, ठीक है। किसी भी ईयर की आप आ, किसी भी मंथ की तीन डेट दे सकते हैं, एक, दो और इकतीस, तो हम इसको यहाँ से देखिए कर देंगे दो मई दो हजार तेईस, ठीक। तो हम अब हम दो मई में कोई चीज सामान खरीद रहे हैं तो हमने चार हजार रुपए का सामान खरीदा, इसका मतलब हमारे पास से गया कैश, और वो कैश कितने का गया, चार हजार रुपए का। एंटर करेंगे और हमारे पास क्या आया, सामान ही आया। तो हमारा गुड्स Purchase का लेजर पहले से बना हुआ है, एक बार जो लेजर होता है वो एक ही बार बन जाता है, आप उसी को हमेशा यूज करते हैं। तो लेजर हमारा ऑलरेडी बना हुआ है, उसी को हम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और एंटर करेंगे और इसको हम सेव कर देंगे। अगर आपको कोई डाउट रह जाता है तो प्लीज आप हमसे कमेंट करके आप जरूर पूछें। और आप ये सारी चीजें पढ़ने के पहले आपको अकाउंटिंग का अच्छे से नॉलेज हो, क्रेडिट डेबिट कॉन्सेप्ट का अच्छे से नॉलेज हो, लेजर बनाना अच्छे से आता हो, ये सारी चीजें आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन हो तो आपको तभी ये सारी चीजें अच्छे से समझ में आ पाएंगी। तो आप इसके लिए हमारे लास्ट के जो Tally के वीडियोस हैं उन्हें आप जरूर पहले देख लें। इसको हम सेव कर देंगे, ठीक है। तो दो एंट्री हमारी हो चुकी है, तीसरी एंट्री देख लेते हैं। Purchase goods from Aman enterprises for rupees fifty thousand. देखिए ये एंट्री थोड़ी सी बदली है। अभी तक बात आ रही थी कि सिर्फ हमने सामान खरीदा, पर किससे खरीदा वो चीज यहाँ पे नहीं आ रही थी। पर इस बार ये भी आ रही है कि सामान खरीदा है पर किससे खरीदा है, अमन एंटरप्राइजेस से खरीदा है। दूसरी पार्टी का नाम भी दिया गया है जिनसे हमने खरीदा है, ठीक है। तो ये एंट्री थोड़ी सी अलग है हो गई है। अब देखिए इसमें भी दो चीजें हैं क्रेडिट और डेबिट होने के लिए, पर इसमें अलग हो गई है। देखिए इसमें अभी तक हम क्या करते थे कि अपने गुड्स को डेबिट कर लेते थे और कैश को क्रेडिट कर लेते थे, पर इसमें तो हम कैश को क्रेडिट नहीं कर सकते क्योंकि इसमें तो क्रेडिट कोई और हो रहा था ना, अमन एंटरप्राइजेस इसमें क्रेडिट हो रहा है, उसके पास से सामान जा रहा है, हमारे पास सामान आ रहा है तो इसलिए हमारे पास सामान हो जाएगा डेबिट, और अमन एंटरप्राइजेस के पास से सामान जा रहा है इसलिए वो क्या हो जाएगा, क्रेडिट। अब आप सोचेंगे फिर मैम ये कैश वाला सिस्टम कहाँ जाएगा, तो कैश की एंट्री इसके में बाद में करनी होती है। जब दूसरी पार्टी का नाम दिया गया होता है तो हमेशा उसको जो कैश की जो बात आती है वो एंट्री हमेशा दोबारा में की जाती है, ठीक है। तो हमेशा दूसरी पार्टी को ही क्रेडिट किया जाता है। तो इसमें हम क्या करेंगे, गुड्स Purchase तो हमारा आ ही रहा है, उसको तो डेबिट करेंगे ही पहले की तरह, पर इस बार क्रेडिट की जगह कैश नहीं रखेंगे और उस पार्टी का नाम रखेंगे और उसको जो Payment करेंगे उसकी एंट्री हम आपको दोबारा करके बताएंगे। तो अमन एंटरप्राइजेस को क्रेडिट और गुड्स Purchase डेबिट। चलिए इसको करके देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारा सप्लायर इनवॉइस नंबर जो भी हो आप उसको यहाँ पे दे दीजिएगा। डेट अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो चलिए वापस इसके हम यहाँ से डेट चेंज कर दे रहे हैं, एक अप्रैल दो हजार तेईस कर दे रहे हैं, वो एक जून दो हजार तेईस कर दे रहे हैं, एक जून, ठीक है। इसके बाद क्रेडिट अब यहाँ पे कौन हो रहा है, अमन इंटरप्राइजेस, क्योंकि उनसे हमने सामान खरीदा है और अमन इंटरप्राइजेस की लेजर हमारे पास नहीं है, क्योंकि हम पहली बार एंट्री कर रहे हैं तो हमें बनानी पड़ेगी। तो हम क्या करेंगे, ऑल्ट सी करेंगे और यहाँ हम लेजर क्रिएट करेंगे अमन इंटरप्राइजेस, एंटर करेंगे और इसका अंडर ग्रुप क्या होगा, सन्ड्री क्रेडिटर्स, क्योंकि ये हमारे लिए क्रेडिटर है, इसलिए क्योंकि इनके पास से सामान आ रहा है, इनके पास से सामान जा रहा है, तो इसलिए हमारे लिए क्रेडिटर हो गए। ठीक है, अब यहाँ से एंटर करेंगे हम और कंट्रोल ए से सेव कर देंगे कि बाकी के ऑप्शन सभी हम स्किप कर रहे हैं जो हमने आपको पहले बता भी रखे हैं। ठीक है, इतना करने के बाद सप्लायर की डिटेल्स वगैरह देनी है तो आप दे सकते हो। और अमन इंटरप्राइजेस से हमने कितने का सामान खरीदा था, हमने सामान खरीदा था ये पचास हजार का। ठीक, तो ये पचास हजार रुपए हम यहाँ पे फिल कर देंगे। पचास हजार रुपए हमने यहाँ से अपने फिल कर दिए हैं, तो क्रेडिट हो गए अमन इंटरप्राइजेस। और यहाँ पे देखिए अब ऑप्शन आ रहा है बिल वाइज डिटेल्स का। जब भी आप किसी दूसरी पार्टी का नाम देंगे तो यहाँ पे बिल वाइज डिटेल्स का एक ऑप्शन आया करेगा। इसको अगर हम चाहते तो हम ऑफ भी कर सकते थे, पर आपको हमें ये चीज बतानी थी कि अगर ऐसा ही आए तो इसमें आपको क्या करना है। देखिए बिल वाइज डिटेल्स जब आता है इसका मतलब ये होता है कि ये पूछता है कि ये अमन इंटरप्राइजेस से आप किस तरीके की एंट्री कर रहे हो, मतलब आप इनको एडवांस पे कर रहे हो या फिर आप इनसे एडवांस ले रहे हो या फिर आप इनको किसी भी चीज का एडजस्टमेंट कर रहे हो इनके साथ, या फिर न्यू रेफरेंस या ऑन अकाउंट। तो मैं आपको बता दूं, देखिए एडवांस का यूज इसमें तब किया जाता है जब आप किसी को एडवांस Payment करो या उससे आप एडवांस पैसे लो, तो आप यहाँ पे बिल बाय डिटेल्स में एडवांस सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आता है अगेंस्ट रेफरेंस। ठीक है, अगेंस्ट में क्या होता है कि जब आप किसी भी चीज जो आपने खरीदी है अगर आप उसके अगेंस्ट Payment करो या फिर अगर आपने कोई चीज बेची है अगर आप उसके अगेंस्ट अगर आप रिसीव करो पैसे, तो उसमें अगेंस्ट लिया जाता है, पर हम ये भी नहीं कर रहे हैं। फिर उसके बाद आता है न्यू रेफरेंस। न्यू रेफरेंस हमेशा यूज किया जाता है Purchase और Sales की एंट्री के लिए, और ऑन अकाउंट यूज किया जाता है जर्नल वाउचर की एंट्री के लिए। तो हम क्या कर रहे हैं, Purchase या Sales की एंट्री कर रहे हैं, Purchase की एंट्री कर रहे हैं, इसलिए हम क्या चूज करेंगे, न्यू रेफरेंस। ये भी हमने आपको बताया है, इसे भी आप देख लीजिएगा। एंटर करेंगे, इसको हम यहाँ से एंटर एंटर करके ऐसे निकल आएंगे। इसके बाद डेबिट हमारे पास गुड्स Purchase ही आ रहा है, तो गुड्स Purchase को ही हम डेबिट में ले लेंगे और इसको हम एंटर करके सेव कर देंगे। इसे आप अच्छे से देख लीजिएगा। एंट्री ये हो चुकी है। ठीक है, अब चलिए चौथी एंट्री देखते हैं। Purchase goods from V Mart for rupees twelve hundred. V Mart से हमने बारह सौ रुपए का सामान खरीदा। ठीक है, अब वी मार्ट से हमने बारह सौ रुपए का सामान खरीदा तो ये वैसे ही होगी, उसमें गुड्स Purchase डेबिट होगा, वी मार्ट क्या हो जाएगा, क्रेडिट होगा, और इनका भी Payment हम बाद में करेंगे। तो सिंपल है बिल्कुल, वैसे ही हम इसकी एंट्री कर लेंगे अपनी जैसे करी थी। क्रेडिट में हम वी मार्ट रखेंगे इस बार, तो वी मार्ट की में ले आनी पड़ेगी। ऑल्ट सी से हमने वी मार्ट यहाँ पे अपनी लेजर बनाएँगे, ये भी हमारे लिए सन्ड्री क्रेडिटर है क्योंकि इनसे हम सामान खरीद रहे हैं। कंट्रोल ए से इसे हम सेव कर देंगे और यहाँ से हमने कितने का वीमार्ट सामान खरीदा था, ट्वेल्व हंड्रेड का, तो हमने यहाँ से ट्वेल्व हंड्रेड फिल कर दिया है, एंटर किया और ये भी Purchase की एंट्री है तो न्यू रेफरेंस में जाएगी। एंटर करते हुए हम डेबिट में गुड्स Purchase ले लेंगे अपना, क्योंकि सामान आ रहा है हमारे पास। जब हम सामान खरीदते हैं तो हमारे पास सामान ही आता है, हर बार डेबिट होता है। अगर सामान का नाम दिया होता तो वो सामान, तो वो नाम, जो सामान का नाम होता है उस नाम से लेजर बनती है, नहीं दिया है तो सिर्फ गुड्स रहेगा। एंटर करें, उसको हम यहाँ से सेव कर देंगे। तो चारों एंट्री हमारी Purchase की हो चुकी है, ठीक है। अब आगे बात आती है Sales वाउचर की। Sales वाउचर का शॉर्टकट होता है एफ एट और पहली एंट्री क्या है, sold goods for rupees twenty thousand, वो टू थाउजेंड। देखिए बहुत आसान है, अगर आपने Purchase वाउचर सीख लिया तो Sales वाउचर आपको बहुत आसान लगेगा। तो इसमें क्या हुआ कि हमने दो हजार रुपए का सामान बेचा, दो हजार रुपए का हमने सामान बेचा, थोड़ा सा उल्टा हो जाएगा, इसमें पैसे जाते थे इसमें पैसे आएँगे, इसमें गुड्स आता था इसमें गुड्स जाएगा, बिल्कुल अपोजिट हो जाएगा। तो दो हजार रुपए का हमने सामान बेचा, किसमें एंट्री होगी, Sales वाउचर। अब इधर आए, Sales वाउचर अपना ओपन करेंगे। Sales वाउचर का शॉर्टकट होता है एफ एट, आप यहाँ से भी देख सकते हैं। जैसे देखना हम एफ एट प्रेस करेंगे तो हमारा Sales वाउचर ओपन हो जाएगा। पर फिर से ये हमारा इन्वेंट्री मोड ओपन हुआ तो इसको हम फिर से एस वाउचर पे लेके आएँगे, तो उसके लिए हम कंट्रोल बी प्रेस करेंगे जो मैंने आपको पहले बताया। जैसे Sales वाउचर पे आएँगे हम अपनी एंट्री करेंगे, दो हजार रुपए का सामान बेचा, ठीक है। अब जब हमने दो हजार रुपए का सामान बेचा तो हमारे पास क्या आया, रुपए आए, तो हम यहाँ से क्या लेंगे, कैश को हम यहाँ, यहाँ से डेबिट कर लेंगे। इसमें डेबिट साइड ऊपर आता है, तो यहाँ हमारे पास दो हजार रुपए का सामान बेचा तो हमारे पास दो हजार रुपए आए, तो हम दो हजार रुपए को डेबिट साइड लिखेंगे, ठीक है। अब एंटर करेंगे तो अब आती है क्रेडिट की बात। आपके पास से क्या गया, जब दो हजार रुपए का सामान बेचा तो क्या गया हमारे पास से, हमारे पास से गया सामान। कौन सा सामान, गुड्स Sales, ठीक। हमारे पास से गुड्स Sales जा रहा है, जब आता था तब आता था गुड्स Purchase, और अब जा रहा है तो क्या जा रहा है, गुड Sales, ठीक है। तो हम गुड्स Sales की लेजर हमारे पास है नहीं, और और यहाँ से हम लेजर बना लेंगे गुड Sales की, एंटर करेंगे, गुड Sales आए, कंट्रोल ए से इसे हम सेव कर लेंगे इस तरीके से। और गुड Sales हमारे पास से जा रहा है तो इसको क्रेडिट साइड करके हम इसे सेव कर देंगे। देखिए बहुत आसान सी एंट्री है। इसके बाद दूसरी एंट्री देखिए, sold goods for rupees thirty five thousand, पैंतीस हजार रुपए का सामान बेचा। सेम तरीके से एंट्री हो जाएगी, पैंतीस हजार रुपए का सामान बेचा हमने तो वैसे ही बिल्कुल एंट्री होगी। हमारे पास आएँगे पैंतीस हजार रुपए और हमने यहाँ पे कैश ले लिया है, ठीक है, और हम यहाँ पे दे देंगे पैंतीस हजार रुपए। क्रेडिट में हमारे पास से क्या जा रहा है, सामान जा रहा है, तो गुड Sales को हम यहाँ से क्रेडिट कर देंगे।
दूसरी एंट्री भी हमारी सक्सेसफुली हो चुकी है। तीसरी एंट्री देखते हैं, sales goods to Ram customer for rupees one lakhs twenty thousand. देखिए बिल्कुल पहले की तरह एंट्री आ गई है, इसमें भी दूसरी पार्टी का नाम दिया गया है, तो इसमें अब कैश की बात नहीं आएगी, कैश के द्वारा हमें पैसे लेने पड़ेंगे। और इसमें हम क्या कर रहे हैं, राम कस्टमर को एक लाख बीस हजार का सामान सेल कर रहे हैं, तो राम कस्टमर के पास सामान जा रहा है तो वो डेबिट हो जाएगा और हमारे पास सामान जा रहा है इसलिए सामान हमारा क्रेडिट हो जाएगा। कैश की बात यहाँ पे अब हम नहीं करेंगे, उसका हम Payment रिसिप्ट बाद में करेंगे। तो राम कस्टमर की हमें एक लेजर बनानी होगी डेबिट साइड में, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, राम कस्टमर के पास सामान जा रहा है तो ऑल्ट प्रेस करेंगे, वहाँ से हम लेजर बना लेंगे अपने राम कस्टमर की। अब राम कस्टमर के पास सामान जा रहा है तो ये हमारे लिए क्या हो जाएँगे, सन्ड्री डेटर्स। जब सामान उनके पास से आता है तो वो क्रेडिटर होते हैं, अब ये हो जाएँगे सन्ड्री डेटर्स। ठीक है, इसको हम कंट्रोल करेंगे और यहाँ से हम बैलेंस फिल कर देंगे एक लाख बीस हजार। ठीक है, इसके बाद एंटर करेंगे और ये Purchase या Sales की एंट्री हमेशा न्यू रेफरेंस में जाती है, तो न्यू रेफरेंस चूज करेंगे, एंटर करेंगे, क्रेडिट में हमारा गुड Sales और इसको हम एंटर करके सेव कर देंगे। क्लियर है? इसी तरीके से हम अगली एंट्री करेंगे, sold goods from, sold goods to ABC electronics for rupees six thousand. ABC electronic को छह हजार का हमने सामान बेचा है। ठीक है, तो बिल्कुल वैसे एंट्री होगी हमारी, रेफरेंस नंबर यहाँ पे आप दे सकते हैं, एंटर करेंगे तो डेट चेंज करनी है तो देखिए बिल्कुल वैसे इसमें भी डेट चेंज होगी। जैसे अगर हम एक जुलाई करना चाहते हैं तो हम एक जुलाई यहाँ से कर देंगे। ठीक है, अब यहाँ पे डेबिट साइड में हम एबीसी इलेक्ट्रॉनिक को छह हजार का सामान बेच रहे हैं तो कौन डेबिट होगा, एबीसी इलेक्ट्रॉनिक, क्योंकि उनके पास सामान जा रहा है। इनकी भी लेजर बनानी होगी, अल्ट सी किया और हमने यहाँ पे दे दिया एबीसी इलेक्ट्रॉनिक्स, एंटर करेंगे, ये भी सन्ड्री डेटर्स ही रहेंगे क्योंकि इनके पास सामान जा रहा है, और कंट्रोल ए से हम सेव कर देंगे। छह हजार रुपए का सामान इन्हें बेच रहे हैं, छह हजार रुपए डेबिट हो जाएँगे, न्यू रेफरेंस रहेगा और क्रेडिट में क्या रहेगा हमारा, गुड Sales. इस तरीके से आप अपनी Purchase Sales की सारी एंट्री कर सकते हैं। हम आपको आगे बता देते हैं कि इनका Payment और रिसिप्ट कैसे किया जाता है। अब देखिए Payment में हमने दो ही एंट्री लिखी है और रिसिप्ट में भी हमने दो ही एंट्री लिखी है। ऐसा क्यों है? क्योंकि बाकी जो हमारी दो ऊपर की एंट्री थी उनका देखिए हमने Payment साथ में ही कर दिया था और इसमें भी हमने पैसे साथ में ही ले लिए थे, तो अब इनका बाद में Payment रिसिप्ट का कोई सिस्टम नहीं रह गया। हमने किसका Payment नहीं कर पाया, अमन इंटरप्राइजेस का साथ में नहीं कर पाया, वीमार्ट का साथ में नहीं कर पाया। सेम ऐसे ही हमने राम कस्टमर से साथ में पैसे नहीं ले पाए और एबीसी इलेक्ट्रॉनिक्स से हमने साथ में पैसे नहीं ले पाए, तो इसलिए इनका Payment रिसिप्ट अब बाद में किया जाएगा। जिनका तुरंत नहीं होता उनका बाद में Payment रिसिप्ट वाउचर में किया जाता है। तो अब देखिए क्या है, pay to Aman enterprises rupees fifty thousand. Aman enterprises से हमने कितने का सामान खरीदा था वैसे, फिफ्टी थाउजेंड का ही खरीदा था और इन्हें हम फिफ्टी थाउजेंड का Payment कर रहे हैं। Payment का हमेशा जाता है एफ फाइव में, तो देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए Sales वाउचर ओपन है, हम एफ फाइव प्रेस करेंगे, Payment वाउचर कर देंगे। अब अमन इंटरप्राइजेस को हम पचास हजार रुपए पे कर रहे हैं।
ठीक है, तो अमन एंटरप्राइजेस क्या हो जाएँगे, डेबिट हो जाएँगे, क्योंकि उनके पास सामान जा रहा है, तो अमन एंटरप्राइजेस डेबिट होंगे। जिसके पास चीजें जाती हैं वो डेबिट होता है। कितने हजार रुपए से? पचास हजार। और वैसे देखिए इनका करंट बैलेंस यहाँ पे पचास हजार दिख भी रहा है, क्योंकि इनका पचास हजार रुपए क्या है, हम पे क्रेडिट है, उधार है। तो देखिए हम यहाँ से जैसे ही पचास हजार रुपए देखना, जैसे मैंने फिल करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे करंट बैलेंस उनका जीरो हो जाएगा। और अगेंस्ट रेफरेंस आ रहा है, तो मैंने आपको बताया था जब किसी चीज के बदले में Payment या रिसिप्ट करते हैं तो उसको हमेशा अगेंस्ट रेफरेंस में डाला जाता है। ठीक है, तो हम यहाँ से इसको अगेंस्ट कर देंगे और अगेंस्ट जैसे आप डालेंगे तो वो जो पेंडिंग बिल्स होंगे वो आपको यहाँ पे दिखने लगेंगे। एक ही हमारा पेंडिंग बिल्स है क्योंकि हमने एक ही एंट्री की है, तो उसी को आप सेलेक्ट कर लेंगे, एंटर करेंगे। अब आप देखेंगे इनका करंट बैलेंस जीरो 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 हुआ है। और किसके अगेंस्ट Payment कर रहे हैं, जो हमारा इनवॉइस नंबर था one thousand three, one zero zero three, उसके अगेंस्ट हम Payment कर रहे हैं। सारी डिटेल आपके यहाँ पे आ जाएगी। Payment हम किससे कर रहे हैं, कैश से कर रहे हैं। ठीक है, तो क्योंकि बैंक का नाम नहीं दिया गया है, अगर बैंक का नाम दिया जाता तो आप क्रेडिट में बैंक के लेजर बना लेंगे। अब यहाँ से हम कैश अपना चूज कर लेंगे, क्रेडिट में हमारे पास से पैसे जा रहे हैं, सेव कर देंगे। एक Payment हो गया, सेम ऐसे ही दूसरा Payment होगा, paid to V Mart rupees one thousand, V Mart को एक हजार रुपए पे करने हैं, बिल्कुल ऐसे कर देंगे। डेबिट में वी मार्ट रखेंगे, वी मार्ट के पास पैसे जा रहे हैं। ठीक है, अब वी मार्ट से हमने कितने का सामान आ, हमने Purchase किया था, बारह सौ का Purchase किया था, लेकिन हम Payment कितना कर रहे हैं, सिर्फ वन थाउजेंड रुपए। इसका मतलब दो सौ रुपए भी हम इनके पे नहीं कर रहे हैं, तो वो हम पे उधार बना रहेगा। देखिए अभी इनका करंट बैलेंस बारह सौ आ रहा है, हम इन्हें Payment कर रहे हैं सिर्फ वन थाउजेंड, और किसके अगेंस्ट कर रहे हैं, तो आपको अगेंस्ट लेना पड़ेगा। यहाँ पे बिल आ जाएगा आपका, एंटर कर लेना है। तो आप देखेंगे कि इनका करंट बैलेंस अभी भी दो सौ रुपए हम पे उधार रह गया है, क्योंकि हमने एक ही हजार रुपए Payment किया। अगर क्रेडिट रहे इसका मतलब हम पे है, अगर यहाँ पे डेबिट आता है इसका मतलब इन पे हमारा है। क्रेडिट साइड में हम अपना वही कैश रखेंगे और इनका भी हम Payment कर देंगे इस तरीके से। तो Payment की भी एंट्री हो चुकी है। अब बचती है सिर्फ रिसिप्ट की एंट्रीज, उन्हें भी देख लेते हैं। तो हम Receipt Voucher के का यूज तब किया जाता है जब हमें किसी से पैसे लेने होते हैं उन एंट्रीज के लिए। तो जैसे हमने राम कस्टमर को सामान बेचा था एक लाख बीस हजार का, तो राम कस्टमर से हम एक लाख रुपए बीस, एक लाख बीस हजार रुपए हम रिसीव कर रहे हैं, तो उसकी एंट्री हमें करनी है। तो Receipt Voucher के लिए Receipt Voucher पहले ओपन करना होगा। आप वाउचर पहले सही देख लें अपना। Receipt Voucher का शॉर्टकट होता है एफ सिक्स, आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, जैसे एफ सिक्स प्रेस करेंगे वैसे Receipt Voucher आ जाएगा। ठीक है, अब राम कस्टमर से हमें एक लाख बीस हजार रुपए लेने हैं, तो राम कस्टमर के पास से पैसे जा रहे हैं इसलिए राम कस्टमर रहेंगे क्रेडिट में। आप यहाँ से सारी लेजर्स रहती हैं, आप एरो कीज का यूज करके अपना लेजर सेलेक्ट करिए और यहाँ पे देखिए Payment वैसे भी लिख के आ जाता है एक लाख बीस हजार, तो एक लाख बीस हजार पूरा अगर ले रहे हैं तो आपको एक लाख बीस हजार पूरा यहाँ पे एंटर कर देना है। ठीक है, ये भी किसी चीज के अगेंस्ट है इसलिए अगेंस्ट में जाएगा। बिल नंबर अपना सेलेक्ट कर लीजिए और डेबिट में हमारे पास क्या आ रहा है, कैश, तो हमने यहाँ से कैश चूज कर लिया, हमारे पास पैसा आ रहा है।
तो ये हमारी रिसिप्ट की एंट्री हो गई। एक और रिसिप्ट की एंट्री है, receipt rupees six thousand and five hundred from ABC electronic. ABC electronic से हमें छह हजार पांच सौ रुपए रिसीव हुए हैं, पर हमने एबीसी इलेक्ट्रॉनिक को कितने का सामान बेचा था? इनको हमने बेचा था सिर्फ छह हजार का, पर ये हमें पैंसठ सौ रुपए दे रहे हैं, पांच सौ रुपए हमें एक्स्ट्रा Payment कर रहे हैं, मतलब ये हमें एडवांस दे रहे हैं पांच सौ रुपए। ठीक है, तो ये हमें एडवांस दे रहे हैं पांच सौ रुपए, तो हम टोटल इनसे लेंगे पैंसठ सौ रुपए। अब देखिए इसकी भी एंट्री रिसिप्ट में ही जाएगी। एबीसी इलेक्ट्रॉनिक से हमें पैसे लेने हैं, एबीसी इलेक्ट्रॉनिक सेलेक्ट किया, देखेंगे इनसे हमें छह हजार रुपए लेने, पर ये हमें दे रहे हैं six thousand and five hundred, five hundred rupees ये हमें एडवांस दे रहे हैं कि आप रख लीजिए तब तक के लिए। एंटर करेंगे, अगेंस्ट में जाएंगे तो आप देखेंगे कि छह हजार रुपए तो हमें बिल अपना मिल गया। ठीक, अब बात आती है कि पांच सौ रुपए और बचे हैं, पांच सौ रुपए हमें और भी तो दे रहे हैं ना, पर वो किस में जाएंगे? किसमें जाएंगे? ये पांच सौ रुपए हमें किस में दे रहे हैं? एडवांस में दे रहे हैं, तो हम उसे एडवांस में डालेंगे। हमेशा इसी जगह पे एडवांस का यूज किया जाता है जब आपको कोई एडवांस रुपए दे या फिर आप इस किसी को एडवांस Payment करें। ठीक, तो इसको हम यहाँ से एंटर कर देंगे अब और डेबिट में अपना कैश सेलेक्ट कर लेंगे। तो आपने देखा कि हमने Purchase, Sales, Payment, Receipt की सारी एंट्रीज कर ली है, सबको अच्छे से समझ लिया। अगर आपको कोई डाउट रह जाता है तो प्लीज आप हमें कमेंट करके जरूर पूछ लें। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। All the best, have a nice day.